Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। जो लोग Bsc nursing and paramedical entrance exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें पिछले 10 सालों के सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना अगर कर ले तो इससे बाहर नहीं पूछेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो पहला क्वेश्चन है, किस ग्रंथि द्वारा मानव में तापमान का नियंत्रण होता है? तो हमारे शरीर में एक ग्रंथि पाई जाती है जिसका नाम है हाइपोथैलेमस ग्रंथि। ये हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करती है। कैसे? मान लीजिए हमारा शरीर है और हमारे शरीर का जो टेम्परेचर है वो आप मान के चलो 37 डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है। अब शरीर के बाहर यहाँ पे हम कोई बर्फीली एरिया पे बैठे हुए हैं जहाँ पे जो टेम्परेचर है वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, और इस साइड मान लो कोई हम रेगिस्तान में बैठे हुए हैं और वहाँ पे जो टेम्परेचर है वो आप मान के चलो 50 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो यहाँ पे हमारे शरीर का जो तापमान है ना वो बढ़ने की कोशिश करेगी, और यहाँ पे हमारे शरीर का तापमान है ना वो घटने की कोशिश करेगी, क्योंकि बाहर जीरो डिग्री है तो घटने की कोशिश करेगी और यहाँ पे बाहर 50 डिग्री है तो बढ़ने की कोशिश करेगी। तो जो हाइपोथैलेमस ग्रंथि होती है वो इस सिचुएशन में ना तो यहाँ बढ़ने देगा और ना तो यहाँ घटने देगा, दोनों ही सिचुएशन में 37 मेंटेन करके रखेगा। इसी को हाइपोथैलेमस ग्रंथि का काम होता है और इसी वजह से हमारे शरीर का जो तापमान नियंत्रित होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क मानव का सामान्य रक्तचाप कितना होता है, ब्लड प्रेशर कितना होता है? तो जो नॉर्मल होते हैं वो होते हैं one twenty by eighty M M पर एच जी, ठीक है। ये दो टाइप के होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं कि एक जो ब्लड प्रेशर हमारे हृदय से शरीर के सभी अंगों तक जाती है और दूसरा सभी अंगों से हृदय तक वापस आती है, ओके। तो जो हृदय से सभी अंगों तक जाती है वो है 120 और सभी अंगों से वापस हृदय में आती है वो होता है 80। नीचे वाला कम क्यों होता है? देखो, अगर कोई प्रेशर से शरीर के सभी अंगों तक ब्लड को फेंका जाता है हृदय के द्वारा, तो उसी प्रेशर से ब्लड हृदय तक आएगी, ये कैसे पॉसिबल है? जाते वक्त रास्ते में जो वो धमनी से और सिरा से क्रॉस की, उस टाइम धमनी और सिरा के दीवारों से टकराने के बाद उसका प्रेशर में कुछ कमी आई, तो हृदय से जब ब्लड जाती है और वापस हृदय में आती है तो वहाँ पे इतना का अंतर आ जाता है। जाती है तो 120 से और आती है 80 से, इसीलिए दो टाइप के ब्लड प्रेशर होते हैं, 120 बाई एट्टी, ये नॉर्मल की है और बढ़ जाएगी घट जाएगी तो आपको अलग देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज नामक रोग होता है, तो ये वायरस से होता है, ठीक है, रेबीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन से वर्णांधता व्यक्ति किस रंग में अंतर नहीं कर पाता? जो कलर ब्लाइंडनेस वाले लोग होते हैं वो लाल और हरे में, रेड और ग्रीन में डिफरेंसेस नहीं कर पाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से वो पदार्थ जो मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है तो वो होता है इनेमल, सबसे हार्ड होता है। आपको पता होगा हमारा जो दांत है ना वो कठोर होता है, ऐसा आपको लगता है, लेकिन दांत कठोर नहीं होता, दांत बहुत ही सॉफ्ट होता है। दांत बहुत ही सॉफ्ट होता है, इतना सॉफ्ट होता है कि ये एक मतलब आप दबाओगे तो ये दब भी सकता है, लेकिन आपको, आपने देखा होगा दांत तो बहुत ही कठोर होते हैं, बिल्कुल। तो कठोर जो होते हैं ना वो इसके ऊपर एक आवरण की वजह से होता है, इस दांत के ऊपर एक कवर लगा रहता है, इस कवर को बोला जाता है इनेमल, ठीक है, इस कवर को इनेमल बोला जाता है और इसी की वजह से दांत बहुत ही कठोर होते हैं। यहाँ पे आप लोहे के चने भी चबा लोगे तो भी आप उसको चबा पाओगे, लेकिन अगर ये इनेमल ना होता तो फिर दांत ही आपका टूट जाता, ठीक है। तो इसीलिए जब कोई बैक्टीरिया आपके दांत में लगती है तो वो क्या करते हैं, पूरे दांत को खोखला कर देते हैं। आप देखना अंदर से पूरे दांत को वो खोखला कर देते हैं, लेकिन बाहर का जो सरफेस है वो वैसा का वैसा ही रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि वो इनेमल को खा नहीं पाती, इतना हार्ड होता है, लेकिन अंदर जो है ना नॉर्मल जो सॉफ्ट पोर्शन है उसको पूरा ख़त्म कर देती है और इनेमल में बस एक छेद करके वो अंदर जाती है और उसी छेद से ज़्यादा वो उसको खा नहीं पाती, अंदर पूरा पूरा खा जाता है, लेकिन दांत का इनेमल वैसे ही रह जाता है। इसलिए पता चलता है इनेमल सबसे हार्ड चीज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन वृद्धि को नियंत्रित तथा उत्तेजित करते हैं, तो ये स्तन ग्रंथियों को वृद्धि करते हैं और उत्तेजित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी रोगी की जैविक मृत्यु का अर्थ उसके किस अंग के ऊतकों के मर जाने से। अगर कोई रोगी के जैविक मृत्यु होती है तो उनके मस्तिष्क के जो टिश्यू हैं या फिर सेल है वो मर जाते हैं, ठीक है, इसको बोला जाता है जैविक मृत्यु। नेक्स्ट क्वेश्चन है विघटन नाभिकता का कारण क्या है? विघटन नाभिकता का कारण क्या है? तो अस्थायी न्यूक्लियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेलुलोज मुख्य किसका घटक होता है? तो ये कोशिका भित्ति की होती है, ठीक है। सेलुलोज, जब आप प्लांट की सेलुलोज को आप देखोगे तो वो जो होती है ना वो कोशिका भित्ति जो सेल वाल होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, और एक्चुअली सेलुलोज किसकी इकाई होती है? तो ये ग्लूकोज की होती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे पहले ओपन हार्ट सर्जरी किसने किया था? सबसे first time open heart surgery किसने किया था? तो क्रिश्चियन बर्नार्ड नामक वैज्ञानिक ने इसको किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन से कासनी जिसको चिकोरी बोला जाता है वो निकाली जाती है, तो वो जड़ों से निकाली जाती है, ये बॉटनी के क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन से ग्लूकोज को एथाइल अल्कोहल में जो एंजाइम्स के द्वारा बदला जाता है वो एंजाइम्स कौन सा? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो वो एंजाइम्स है जाइमेज, ठीक है, जाइमेज के द्वारा ग्लूकोज को एथाइल अल्कोहल में बदला जाता है, इसका फॉर्मेंटेशन होता है, तो वो एंजाइम्स भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से मानव शरीर में श्वसन कार्य का केंद्रीय नियंत्रण कहाँ प्राप्त होता है?
तो हमारे शरीर में जितने भी श्वसन के कार्य होते हैं वो उनका कंट्रोल कौन करता है? मेडुला ऑब्लांगेटा के द्वारा कंट्रोल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराग ज्वर किसका लक्षण होता है? तो ये पराग ज्वर जो होता है वो एलर्जी का लक्षण होता है। नेक्स्ट वन इज वो पदार्थ जिसकी उपस्थिति के कारण पादप कोशिकाओं और पशु कोशिकाओं में अंतर पाया जाता है, तो वो होता है कोशिका भित्ति, क्योंकि कोशिका भित्ति जो होते हैं वो पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं और जंतु कोशिका में नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वजह से समापक बीजों के आयात पर प्रतिबंध लगाया गया था? तो इन बीजों में अनुवांशिक रूप से वे गुणधर्म होते हैं जिनसे आगे और बीज पैदा नहीं हो सकते हैं। मतलब एक ऐसा गुणधर्म जिससे आगे बीज ही पैदा नहीं होगा तो उसके वंश को आगे कैसे बढ़ाया जाएगा, इसलिए इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का पीएच का नियमन मानव शरीर में करता है। तो रक्त का जो पीएच को कंट्रोल करके कौन रखता है, तो वो हमारे किडनी करता है, ठीक है। ऐसा नहीं पीएच रक्त का आपको पता है 7.4 तो ये कांस्टेंट रहता है, ऐसा नहीं है, कभी-कभी ये बढ़ भी जाती है, कभी-कभी ये घट भी जाती है। तो उसको कंट्रोल करता है किडनी, और किडनी इसको 7.4 मेंटेन करके रखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, गामा किरणों से हो सकता है। तो गामा किरणें अगर हमारे शरीर में लग जाए तो होगा जीन म्यूटेशन, ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जीन का म्यूटेशन हो जाएगा। और एक हॉलीवुड की मूवी में ये दिखाया भी गया था जीन म्यूटेशन कैसे होता है, ठीक है, आप देखना बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, ग्रंथि जो शरीर की ताप स्थायी रखती है, मतलब हमारे शरीर के जो टेम्परेचर को वो कंट्रोल करके रखती है, कांस्टेंट करके रखती है, तो वो है हाइपोथैलेमस, इसको थर्मोस्टेट भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी खेत में सांप और गिद्ध चूहे को खा रहे हैं, यदि उसी खेत में जंगली कुत्ते को छोड़ दिया जाए तो तत्काल परिणाम क्या होगा? तो तत्काल परिणाम क्या होगा, गिद्धों की संख्या में कमी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन से, लसिका कोशिकाओं का मुख्य काम क्या है? ये वेरी इंपॉर्टेंट है। लसिका कोशिकाओं का मुख्य काम क्या है? रोगों का प्रतिरोध करना, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना। नेक्स्ट क्वेश्चन से, रक्त क्या है? रक्त एक प्रकार का ऊतक है, ये कनेक्टिव टिश्यू है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, पौधों में जड़ों के मार्ग से पानी पहुंचने का कारण क्या है? तो वो है केशिकत्व, ठीक है। जड़ों के माध्यम से पौधों के पत्तियों तक जो पानी चढ़ती है वो केशिकत्व के द्वारा संभव हो पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंत ज्वर किसके कारण होता है? तो आंत ज्वर जो होते हैं वो जीवाणुओं के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का प्रमुख घटक क्या है? तो आरबीसी, ठीक है, आरबीसी इसका मेन घटक होते हैं और ये ऑक्सीजन का वहन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में वो अंग जो ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करते हैं, ठीक है, जो भी कार्बोहाइड्रेट होते हैं उसको ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर कर लेते हैं, वो होते हैं यकृत। मतलब एक्स्ट्रा जो भी कार्बोहाइड्रेट होंगे वो यकृत में जाके जमा हो जाएंगे। जब आप भोजन नहीं करोगे तो वो ग्लाइकोजन वापस कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट होगी और आपको एनर्जी प्रदान करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुर्दों को रक्त आपूर्ति करने वाली रुधिर वाहिका कौन है?
तो किडनी को रक्त पूर्ति करने वाला जो रुधिर वाहिका है वो है वृक्क धमनी, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, किसकी उपस्थिति में रुधिर वाहिनियों में रक्त का थक्का नहीं होता है? मतलब आप देखोगे जब ब्लड हमारे शरीर से बाहर निकलती है तो उसका क्लॉटिंग हो जाता है, लेकिन ये हमारे शरीर के अंदर रुधिर वाहिनियों में जब प्रभावित होती है तो उसका क्लॉटिंग क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि वहाँ पे एक हेपेरिन नामक एंजाइम्स उपस्थित होते हैं जो उसको क्लॉटिंग होने नहीं देते हैं, ठीक है, उसको लिक्विड फॉर्म में बनाए रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में विटामिन कौन सा उत्पन्न होता है? तो विटामिन डी। ये होते हैं हमारे शरीर में सेल्फ जनरेट विटामिन, इसको बोला जाता है, ये ऑटोमेटिक हमारे शरीर में जनरेट हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में वसा जमा होती है, हमारे शरीर में जो फैट होते हैं एक्स्ट्रा फैट, वो कहाँ पे जमा होती है? तो वो हमारे टिश्यू में जाके जमा हो जाती है, ऊतक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका जिसमें इंसुलिन स्रावित होती है, तो इंसुलिन स्रावित होने वाले कोशिका का नाम बताना है, तो that is Vita कोशिका। वीटा कोशिका से इंसुलिन का स्रावन होता है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुवांशिक यूनिट अर्थात जीन क्या होते हैं? तो ये एक गुणसूत्र होते हैं जिसको क्रोमोसोम भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंवला में कौन से विटामिन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? तो वो विटामिन सी होगा, क्योंकि जो भी खट्टे पदार्थ है उसमें विटामिन सी पाया जाता है और आंवला में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डी का प्रयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है और इसमें पौधों के लिए पोषक तत्व क्या होता है? तो फास्फोरस। जो हड्डी का उपयोग होता है उससे फास्फोरस मिलता है पौधों को, ठीक है, और उसके लिए वो उपजाऊ होते हैं। वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.